हेलो फ्रेंट्स आजके इस वीडियो में एक बहुती बड़ी अपडेट सामने आ रही है जी हैं दोस्तों ये वीडियो उन सभी लोगों को देखना बहुत जोरूरी है जो इस समय दूसरे देशों में ट्रेवल करके जाना चाते हैं खास करके ऐसे देश जिन देशों ने भारत से सीधी उडाने चालूर नहीं की हुई है लेकिन उन देशों में आप किसी दूसरी कंट्री में 14 दिन का इस्टे करके जा सकते हैं जैसे कि यहाँ पर UAE, सौदी अरेबिया, इसके लावा कैनेडा और भी दुनिये के कई सारे देश हैं जिन्नों ने भारत से अपनी सीधी उडाने चालूर नहीं करी है लेकिन उन सभी देशों में आप सभी लोग को ट्रेवल करना है तो आपको किसी दूसरी कंट्री में 14 दिन का इस्टे करना है उसके बाद आप इन देशों में ट्रेवल करके जा सकते हैं तो फ्रेंस आगे बढ़ने से पहले आपके साथ ये Times of India का news share करना चाहेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं कि Times of India ने इसको लेकर यहाँ पर update दिया है कि 15 जुलाई से मालदिव जो है South Asian देशों से अपनी बीजा को सुरू कर रहा है यानि कि जो लोग भी आप मालदिव के लिए ट्रेवल करके जाना चाहते हैं South Asian देशों से वो सभी लोग आप मालदिव जा सकते हैं आगे बढ़ने से पहले आप सभी लोग आप साथ एसे अन देश कौन कौन से हैं उसके बारे में बता दे तो फ्रेंट्स इस लिष्ट में जो देश आते हैं उनमें यहाँ पर भारत, पाकिस्तान, नेपाल, सिरलंका, बांगला देश ये सारे देश सामिल होते हैं यदि आप इन सभी देशों में हैं तो आब आप मालदिव के लिए ट्रेवल करके जा सकते हैं आपको बता दे कि यहाँ पर बहुत सारे लोग पहले भी मालदिव में चोटर दिन का श्टे करके उसके बाद दूसरे देशों में ट्रेवल करके जा रहे थे यदि आपर मालदिव से उड़ाने चालो होती हैं तो उन सभी लोगों के लिए काफे ज़ासानी होगी जो लोग भी दूसरे देशों में ट्रेवल करके जाना चाते थे और एक सस्ती कंट्री का वेट करे थे कि किसी भी सस्ती कंट्री में जाकर वो चोड़ दिन का स्टे कर सके और उसके बाद वो दूसरे कंट्री में जा सके तो फ्रेंट्स यहां पर बहुत ही अच्छी ख़बर सामने आ चुकी है कि 15 जुलाई से मालदिव जो है बीजा ओन एराइवल की सर्विश शुरू कर रहा है इसके लबा फ्रेंट्स इस कंट्री में ट्रेवल करने के लिए आपको कौन-कौन से नियमों का पालन करना पड़ेगा उसके बारे में भी आपको बता दे खुद भी जाकर इसको पढ़ सकते हैं इसके लबा फ्रेंट्स इससे जुड़ी हुई और भी कोई लेटेस कबर आएगी हम आपको वीडियो के मादियम से अपडेट करते रहेंगे फिलाल के लिए अभी इस वीडियो में बस इतनी जानकारी थी वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद